वेल, इससे पहले की कुछ वीडियोस में हमने आपको टेस्ला और एप्पल के फ्री shares गिफ्ट करे थे। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गूगल के फ्री shares देने वाला हूं। किस तरीके से आपको मिलेंगे वीडियो के एंड में पता लगेगा। बट आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि इस वक्त जो स्टॉक मार्केट्स, ना सिर्फ इंडिया की स्टॉक मार्केट, पूरे वर्ल्ड की स्टॉक मार्केट्स नीचे जा रही हैं, मतलब करेक्ट हो रही हैं। क्या ये सही टाइम है पैसा लगाने का स्टॉक मार्केट में? लगाना है तो कितना लगाना है, नहीं लगाना तो क्यों नहीं लगाना, क्या बेनिफिट है, क्या नुकसान है, सब कुछ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, अभी आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है। इस वॉर वाली सिचुएशन के अंदर ना हो क्या रहा है कि इसका इफेक्ट सबसे पहले स्टॉक मार्केट पे दिखता है। जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो पैसा बाहर निकालते हैं, रिटेलर्स भी डर जाते हैं कि करें तो करें क्या। जब मार्केट नीचे जाती है लोगों के स्टॉप लॉस हिट होते हैं, जब लोगों के स्टॉप लॉस हिट होते हैं अगेन सेलिंग आ जाती है, सेलिंग की वजह से और ज़्यादा जो प्राइस है नीचे आ जाता है। तो बहुत कुछ मार्केट में चल रहा है, बट आपके लिए क्या ये एक अपॉर्चुनिटी है? वेल, ज़्यादातर मार्केट एक्सपर्ट्स ऐसा मानते हैं कि जब करेक्शन आता है मार्केट में ये राइट टाइम होता है खरीदने का। क्यों? क्योंकि सबसे पहला पॉइंट, जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज हैं, आप समझो जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज हैं वो भी करेक्ट करती हैं, उनका भी शेयर प्राइस टूटता है। अगर उनका भी शेयर प्राइस टूटता है तो आप कर क्या रहे हो? आप एक ऐसी कंपनी जो आपको पता है फंडामेंटली स्ट्रांग है, आपको पता है जिसका पी रेशियो अच्छा है, आपको पता है कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है लगातार, रेवेन्यू कंपनी का लगातार आ रहा है, प्रॉफिट्स कंपनी के लगातार बढ़ रहे हैं, कंपनी की नेटवर्थ लगातार बढ़ रही है, कंपनी की वैल्यूएशन बढ़ रही है, बट उसका स्टॉक प्राइस टूट गया। क्यों? क्योंकि स्टॉक मार्केट ने न्यूज पर, इवेंट पर रिएक्ट किया, जो कि लाइफ टाइम नहीं रहेगा। आज से 10 साल के बाद आपको क्या लगता है कि रिलायंस ग्रो करेगा, टाटा मोटर्स ग्रो करेगा, आपको क्या लगता है एशियन पेंट्स ग्रो करेगा, आपको क्या लगता है अल्ट्राटेक सीमेंट ग्रो करेगा? अगर आपको लगता है ये कंपनीज ग्रो करेंगी तो आज अगर अगर मार्केट में एक नेगेटिव सिचुएशन का माहौल क्रिएट हो रहा है, so it will not stay forever. So what you can do, you can choose fundamentally strong companies right now, this is a right thing. Secondly, अगर आप ध्यान से समझो तो अगर करेक्शन आता है, आपको लगता है जी मार्केट 10% करेक्ट हो गई, 15% करेक्ट हो गई, 10% अगर मार्केट करेक्ट हो रही है तो आप अगर investment आज कर देते हैं तो वैसे मैंने आपको ये रूल पहले भी बताया कि invest in red to enjoy the green. आप इन्वेस्ट कर रहे हो रेड में जिससे आप ग्रीन को एंजॉय करोगे, बट आप समझो जो उस स्टॉक का प्राइस एक साल पहले, दो साल पहले या फिर तीन साल पहले था, आप उस प्राइस पर जाके आज खरीद रहे हो। मतलब क्या है कि तीन साल पहले अगर आप investment का डिसीजन लेते हो, उस टाइम हो सकता है आपके बहुत उतना पैसा ना हो, आपने सोचा ना हो, बट आज आप तीन साल पहले चले गए हो और अब आने वाले टाइम की जो ग्रोथ मिलने वाली है वो आपको मिल सकती है। अब यहाँ पे क्या सिर्फ हम इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं? डेफिनेटली आप इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, बट अब आप लिमिटेड नहीं हो। लोग इस वक्त अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर रहे हैं।
अगर share market गिर रही है तो क्या सिर्फ इंडियन stocks टूट रहे हैं? The answer is American stocks भी टूट रहे हैं। हम इस वक्त जब ये वीडियो देख रहे हैं, हम यूट्यूब पर देख रहे हैं, यूट्यूब किसका है? गूगल का है, तो गूगल का भी शेयर इफेक्ट हुआ होगा। अब मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। आप अमेजोन से शॉपिंग कर रहे हो, स्टारबक्स की कॉफ़ी पी रहे हो, नेटफ्लिक्स पे आप जाके बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज देखते हो, मूवीज देखते हो, तो हम अमेरिकन प्रोडक्ट से घिरे हुए हैं। आज आप टेस्ला की गाड़ी नहीं खरीद रहे, पर टेस्ला के बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हो अगर आप यूएस Stocks में इन्वेस्ट कर देते हो। यूएस Stocks का एक बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि आपको चलो दिखता है कि यार शेयर कुछ हजार डॉलर का भी हो सकता है, बट आप फ्रैक्शंस के अंदर भी शेयर खरीद सकते हो। इंडियन मार्केट में ऐसा नहीं होता, बट यूएस Stocks आप फ्रैक्शन में खरीद सकते हो। मतलब अगर मैं आपको बोलूं कि आपको अल्ट्राटेक का अल्ट्राटेक सीमेंट का शेयर चाहिए, अब आप कहोगे सर वो तो तकरीबन 6000 के आसपास का है। अब 6000 का शेयर है, अगर आपके पास है सिर्फ सौ रुपए तो क्या खरीद सकते हो? आप कहोगे नहीं खरीद सकते। बट यूएस स्टॉक अगर आप बात करो एप्पल का आपको सौ रुपए का शेयर चाहिए तो क्या मिल सकता है? द आंसर इज यस, मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि आप यूएस Stocks फ्रैक्शंस में खरीद सकते हो। कैसे खरीद सकते हो? There is a beautiful app called INDmoney. आप INDmoney पर जाके फ्री में अपना यूएस Stock Account बनवा सकते हैं। जब आप INDmoney पर Stocks को बाय और Sell करते हैं तो आपसे कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं होता। तो यहाँ पे 100% जीरो Commission, जीरो ब्रोकरेज के साथ आप Stocks को बाय और Sell करते हैं। अब मैंने आपको बोला था कि आपको फ्री गूगल के shares मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? आप जब अपना INDmoney पर जाके यूएस Stock Account खुलवाएंगे तो अकाउंट खुलते ही आपको ढाई सौ रुपए के गूगल के फ्री shares मिल जाएंगे। और जब आप पहले इन्वेस्टिंग करेंगे तो आपको साढ़े सात सौ रुपए के यूएस Stocks अलग से मिलेंगे। मतलब एक हजार रुपए के Stocks आपको फ्री मिल रहे हैं अकाउंट खुलवाने के बाद, फर्स्ट investment करने के बाद। तो अकाउंट खुलवाने के बाद ढाई सौ रुपए के गूगल के shares और सेवन फिफ्टी के यूएस आपको स्टॉक मिल जाएगा। इसके अलावा भी INDmoney के कई सारे फीचर्स हैं। आपको आपकी Stocks की investment, म्यूचुअल फंड्स की investment, रियल एस्टेट investments, आपके अकाउंट बैलेंस एक ही जगह पर दिखता है। मतलब आप अपना टोटल नेटवर्थ एक बार में ट्रैक कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी अगर कोई शॉपिंग करते हैं, जैसे कि आपने स्टारबक्स से कॉफी ली तो आपको स्टारबक्स के फ्री shares मिल जाते हैं। अगर आपने एप्पल का फोन खरीदा तो आपको एप्पल के फ्री shares मिल जाते हैं। अगर आपने नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लिया तो आपको नेटफ्लिक्स के shares मिल जाते हैं। इसी तरीके से आपकी स्पेंडिंग के अनुसार आपको फ्री यूएस Stocks मिलते हैं INDmoney के थ्रू। अब आप इसका बेनिफिट ले सकते हो, आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर सकते हो, इस वक्त इंटरनेशनल कंपनीज में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। और आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि अगर आपको एक साल, दो साल, तीन साल या उससे भी ज्यादा अगर हम पहले चले जाएं, जब उसका शेयर प्राइस इतना कम था, दस परसेंट पंद्रह परसेंट जो बढ़ा है वो टूट चुका है, तो आपको इसका बेनिफिट मिल रहा है जो कि आज की डेट में आप ले सकते हो। INDmoney का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में, आप आज ही जाके अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। एक चीज और, कई लोग बोलते हैं जो हम आपको रिवॉर्ड्स बताते हैं, कई और भी मैंने आपको ऐप्स के बारे में बताया है, आप कहते हैं जी रिवॉर्ड नहीं मिला, उसका एक सबसे बड़ा रीजन है जो आपको लिंक हम देते हैं ना, वो लिंक एक एक्सक्लूसिव लिंक होता है, उसके थ्रू ही आपको वो बेनिफिट मिलता है। मतलब कई बार कंपनीज हमें डायरेक्टली कुछ अलग से बेनिफिट देती हैं जो सबके लिए नहीं होता। तो जो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक्स हम आपको देते हैं, किसी भी ऐप के बारे में जब हम आपको बताते हैं तो आप उसी लिंक के थ्रू जाया कीजिए। आप अगर जाएंगे डायरेक्टली Playstore पर या Appstore पर और आप फिर कहते हैं कि हमें बेनिफिट नहीं मिला, तो उसका एक सबसे बड़ा रीजन है कि आपने लिंक यूज नहीं किया। So that you can do. अभी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। अब ये भी मैंने आपको बता दिया। अब फाइनली एक सबसे बड़ी चीज ये है कि आप जो डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट तो लेंगे कि भैया मैंने अपना डाइवर्सिफिकेशन कर लिया, इंडियन Stock Market में भी इन्वेस्ट किया, यूएस Stock Market में भी इन्वेस्ट किया। अब इसमें जब आप US Stocks में इन्वेस्ट कर रहे हो तो जैसे जैसे यूएस डॉलर का प्राइस बढ़ेगा, बिल्कुल ये अच्छी बात नहीं हमारी इकॉनमी के लिए, बट आपके लिए अच्छी बात है, क्योंकि अगर आज हमारा जो डॉलर है सत्तर रुपए से ऊपर है, कल को अस्सी से ऊपर होगा, नब्बे से ऊपर होगा, तो स्टॉक का प्राइस तो अलग बढ़ेगा। और अगर आईएनआर वीक होता है यूएस डॉलर के कंपैरिजन में तो आपको इसका भी बेनिफिट मिलता है। बट मैं आपको एक टिप दे रहा हूं, याद रखना फॉरएवर, कभी भी मार्केट करेक्ट हो रही है, आपको लग रहा है मुझे ना investment करनी है, आपके पास जितना भी कैपिटल है ना, याद रखना इस बात को, अगर आपके पास एक करोड़ रुपए है तो आप किसी एक स्टॉक पे इतना भरोसा मत कर लेना कि पचास लाख एक ही स्टॉक में डाल दिया, पता लगा वही डूब गया। डाइवर्सिफिकेशन को फॉलो करना है, पांच परसेंट से ज्यादा, चाहे वो स्टॉक कितना ही बढ़िया हो और कितना ही गिर जाए, आपको लग रहा है बहुत गिर गया यार, अब तो मजा आ जाएगा, जब ये उठेगा बहुत पैसा कमा लूंगा, तो एक स्टॉक में अंधे होके पांच परसेंट से ऊपर पैसा मत लगाना, बहुत अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी पैसा लगाने की। एक ही जगह सारा पैसा घुसा दिया तो फिर क्या होगा, फिर आपको अगर कोई और अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप उसमें investment नहीं कर पाओगे। सो, अभी मैंने आपको तीन चीजें बताई। एक तो डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट मिलता है जब मार्केट करेक्ट हो रही होती है, और मैंने आपको रूल बताया एक स्टॉक कितना भी बढ़िया हो पांच परसेंट से ऊपर हम अपना जो कैपिटल है वो नहीं लगाएंगे, एक्सपोज नहीं करेंगे। पता लगा यार ये बहुत ज्यादा डाउन हो गया, अगर ये पांच परसेंट है तो हम झेल लेंगे क्योंकि दूसरे stocks बढ़ जाएंगे। बट अगर ये पचास परसेंट हुआ और मार्केट बहुत ज्यादा गिर गई तो कई stocks को रिकवर करने में सालों भी लग जाते हैं। तो मैं नहीं चाहता आपका नुकसान हो, इसीलिए मैं आपको डाइवर्सिफिकेशन पहले समझा रहा हूं। दूसरी चीज, आप कुछ साल पहले चलेगा और उसका बेनिफिट ले सकते हो कि आपने एक अच्छे प्राइस पे shares को खरीदा है, तो अब इसके बाद जो बुल रन आएगा उसे आप एंजॉय करोगे। So invest in red to enjoy the green, ये आपको याद रखना है। और तीसरी चीज, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज में investment करनी है। जरूरी नहीं कि पेनी stocks में भी आप घुस जाएं, क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज बहुत जल्दी बाउंस बैक करती है। तो market always crashes and market always bounce back. और जितने भी बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, वो चाहते हैं उन्हें अपनी जिंदगी में ना कई बार करेक्शन देखने को मिले, क्योंकि वो तभी पैसा मोटा डालते हैं Stock Market में। और मार्केट बढ़ाना इन्हीं इन्वेस्टर्स के हाथ में है। तो अगर इतना पैसा इन लोगों का लगा हुआ है आपके पैसे का कुछ नहीं होगा अगर आपने फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज में पैसा लगाया हुआ है तो। बट अगर आपने सोचा कि आप जुआ खेलेंगे Stock Market में तो आप पैसा गंवा सकते हैं। सो आई होप आपको मैसेज समझ आ गया कि आप करेक्शन के अंदर investment कर सकते हैं। It is a good opportunity as per the most experts. बाकी आपका क्या मानना है आप भी कमेंट्स में बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि यह सही टाइम है खरीदने का इस वक्त stocks को, या फिर अभी हमें अवॉइड करना चाहिए, और अगर अवॉइड करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए जरूर बताइएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग आपके कमेंट्स पढ़ के इंस्पायर भी होते हैं। एंड अगर खरीदना चाहिए तो मेरे जो पॉइंट्स हैं इनके अलावा आपका क्या थॉट प्रोसेस है कि इस वक्त क्या ये सही बाइंग अपॉर्चुनिटी है, अगर है तो क्यों है, प्लीज कमेंट में बताइए। फाइनली इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे ज्यादातर लोगों को पता लगे कि किस तरीके से वो इस वक्त Stock Market में बेनिफिट ले सकते हैं इन्वेस्टिंग करके। एंड मैंने आपको INDmoney के बारे में भी बताया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। So you can like this video अपना प्यार देने के लिए, फेसबुक पर वीडियो देखना है फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देखना है सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you go self made.